नमस्कार, क्विक न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है अप्रत्याशित गर्भावस्था के बाद पैदा हुआ पहला जंगली बाइसन। United Kingdom यानी यूके में हजारों वर्षों के बाद एक जंगली बाइसन का जन्म एक पुनर्निर्माण परियोजना के तहत हुआ है। Kent Wildlife Trust की इस परियोजना के अनुरूप Scotland और आयरलैंड से तीन बाइसन इस साल की शुरुआत में यूके के Kent में लाए गए थे। इस परियोजना के एक प्रभारी बाइसन रेंजर को इस परियोजना के एक प्रभारी बाइसन रेंजर को एक मादा बछड़ा कुछ दिनों पहले मिली थी, लेकिन उन्हें इस मादा बछड़े की मां नहीं मिली। इस परियोजना के तहत आशा की गई कि ये लाए गए बाइसन इस परियोजना के तहत आशा की गई थी कि लाए गए बाइसन नियत समय में प्रजनन करके एक झुंड में विकसित होंगे, लेकिन मादा बछड़े का मिलना एक अपेक्षित आश्चर्य है, क्योंकि अभी केवल तीन मादा बाइसन लाई गई थीं और अक्टूबर के अंत तक एक नर बाइसन के आने की उम्मीद थी। इन जानवरों पर किए गए कई अध्ययनों से पता चलता है कि गर्भवती जानवरों या उनकी संतानों को निशाना बनाने वाले शिकारियों को चकमा देने के लिए बाइसन अपने गर्भधारण को छिपाते हैं। यूके में इस परियोजना के लिए 200 हेक्टेयर साइट को 10 बाइसन के लिए लाइसेंस दिया गया है, जिनमें से तीन मादा बाइसन आ चुके हैं। ब्रेग्जिट से संबंधित मुद्दों के कारण नर बाइसन के आगमन में देरी हुई है। भारत में भी बाइसन की एक प्रजाति पाई जाती है जिसे गौर कहते हैं। यह भारत में पाए जाने वाले जंगली मवेशियों की सबसे ऊंची प्रजाति है। भारतीय गौर यानी बाइसन दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया का मूल निवासी पशु है। गौर को उन्नीस सौ छियासी से IUCN Red List में कमजोर यानी वल्नरेबल के रूप में सूचीबद्ध किया हुआ है। गौर की जनसंख्या का पहली बार आकलन फरवरी 2020 में नीलगिरी वन प्रभाग में किया गया था। हाल ही में श्रीलंका ने भारत से छह भारतीय बाइसनों को द्वीप में फिर से लाने के लिए अनुरोध किया है, जहां से वे सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक विलुप्त हो गए थे।